जय श्री कृष्णा, राधे राधे। कैसे हैं आप सभी? और अभी हमारी लाडली, लड्डू और कान्हा जो है झूल रहे हैं। और ये सुबह का ही वीडियो है, <laughs> लेकिन मैं पोस्ट भी नहीं कर पाई और इस वीडियो को बनाने में मुझे बहुत प्रॉब्लम हुई है, क्योंकि ये वीडियो मैं बार बार बना रही हूँ और मेरी हँसी आ जाती है वीडियो में और <laughs> वो वीडियो गड़बड़ हो जाता है और मैं वीडियो नहीं बनाई, क्योंकि आज की लीला है ही ऐसी कि आप सबको भी बहुत हँसी आने वाली है। और इतनी प्यारी सी सुंदर सी लीला इन्होंने की है और वो लीला क्यों की है अब आप खुद समझ जाना, आपको समझ में भी आएगा। अब मैं पालना थोड़ा बंद कर देती हूँ ताकि वॉइस ज़्यादा ख़राब ना हो। चलिए, आज होता ये है कि सुबह में सोना के पास फ़ोन आता है और फ़ोन आने के बाद में कन्हैया मतलब कन्हैया और केशव जो है अपने रूम में हैं। सोना के पास एक फ़ोन आता है और फ़ोन में बिहारी जी बोलते हैं कि मैं आ रहा हूँ। तभी सोना देखती है कि उसके फ़ोन जो है बैटरी कम होने के कारण बंद हो जाता है, तो वो चार्जर ढूंढती है और वो ये सोचती है अरे बिहारी जी आ रहे हैं और पता नहीं कहीं रास्ते में फंस जाएँगे तो मैं कैसे पता करूँगी कि कितनी देर में आ रहे हैं। तो सोना जो है चार्जर ढूंढती है और चार्जर जो है ढूंढकर वो लगाती है फ़ोन में। तब तक तो नीचे एक हॉर्न बजता है ज़ोर से। सोना बालकनी से झांक कर देखती है तो वो देखती है अरे बिहारी जी तो आ ही गए, तो वो बहुत खुश हो जाती है और वो मेन गेट पे पहुँच जाती है कि जाके जल्दी से वो बिहारी जी को कमरे में ले लेगी, मीन्स अंदर ले लेगी। लेकिन वो क्या देखती है कि बिहारी जी जो है गाड़ी से उतरते हैं बहुत धीरे धीरे, उन्होंने बहुत मोटी पायल पहन रखी है बिहारी जी ने पैरों में और दो तीन कलर का उनका लहंगा है और साथ में उन्होंने दुल्हन की तरह पल्लू भी लिया हुआ है, घूंघट लिया हुआ है बिहारी जी ने और धीरे धीरे चलकर वो चढ़ते हुए ऊपर आ रहे हैं। तो सोना बोलती है अरे पायल मत बजाओ आप इतनी, आपकी पायल की आवाज़ सुनकर सब लोग आ जाएँगे और ये घूंघट क्यों लगा रखा है आपने। लेकिन कान्हा जी इस बात पर ध्यान न देते हुए जल्दी से अंदर आ जाते हैं, धीरे धीरे चल के अंदर आ जाते हैं पल्लू रख के, और सोना दरवाज़ा बंद कर देती है और फिर बोलती है बताइए आपने ये क्या घूंघट वूंघट क्यों लगाया हुआ है। तो बिहारी जी कहते हैं मैं कल कितना सजा था, कल तुमने मेरी तारीफ़ ही नहीं की। तो सोना बोली अरे कल तो मैं आपकी पूरे दिन तारीफ़ करती रही हूँ कि आप कितने सुंदर लग रहे थे, कितने प्यारे हैं आप, कितनी सुंदरता है आपके अंदर, कितने सुंदर पैर है आपके, कितनी सुंदर पायल है आपकी, कल तो मैंने आपकी इतनी तारीफ़ की है। सोना जब उनकी तारीफ़ कर रही है तो उसने ये नहीं देखा कि केशव और कन्हैया उनको उसको देख रहे हैं सोना को, कि सोना जो है बिहारी जी की तारीफ़ कर रही है। तभी जब वो तारीफ़ कर रही है, उनके लहंगे को देख रही है, कितना सुंदर लहंगा है, तारीफ़ में वो व्यस्त है। उधर से केशव जो है और कन्हैया उतर के आते हैं और आने के बाद में वो बोलते हैं हाँ हाँ इसके मुँह में <laughs> तो तारीफ़ करने के लिए सिर्फ़ आप ही के लिए है। हमारी तारीफ़ करते हुए तो इसको कुछ भी समझ नहीं आता है। हमारी तारीफ़ तो ये करती ही नहीं है। और वो तो कन्हैया बोलता है, देख केशव, तू बता तू बता ज़रा बिहारी जी को। मतलब बिहारी जी वर्ड नहीं बोलते हैं। वो वो तो आपको मैं बता रही हूँ संबोधन कैसे किया होगा कि तू ही बता, केशव, तू ही बता। अगर मैं बताऊँगा तो मुझसे तो हमेशा बोलती है कि मैं झूठ बोलता हूँ, मैं तो हर चीज़ में झूठ बोलता हूँ। तो केशव कहता है हाँ हाँ बिल्कुल सही, आपकी तो ये तारीफ़ कर रही है, लेकिन हमारी तो बिल्कुल तारीफ़ नहीं करती है। कल हमको तो ऐसे कपड़े पहना दिए कि मैं तो सांस भी नहीं ले पा रहा था। ऐसी चिंदी पहना दी कि मेरा तो खाना भी नहीं पचा। और ये चीज़ वो बहुत <laughs> शाउटिंग में बोल रहे हैं, चिल्ला चिल्ला कर शिकायतें कर रहे हैं कि कल मेरा खाना भी नहीं पचा। कौन सा लहंगा पहना दिया, कौन सी चिंदी पहना दी है, कल कितनी परेशानी हुई है। और ये सारी चीज़ें बोली है। तो सोना बोलती है कि देखो, ऐसे मत बोलो कि तुम लोग झूठ बोलते हो, मैं बिल्कुल झूठ नहीं बोलती हूँ। तो कन्हैया बोलता है, नहीं, तुम बिल्कुल झूठ बोलती हो, सबको उल्लू बनाती हो। कल आ, देखो हमारे पास बिल्कुल कपड़े भी नहीं है। तो सोना कहती है कि अरे अरे ये झूठ बोल रहा है, बहुत कपड़े इन लोगों के पास, मैं सच बता रही हूँ। तो वो कहने लगे कि अच्छा तो बोले कि तभी केशव भी बोलता है कि कल आ, हमारा वीडियो भी बना के डाल दिया मैया ने और मुझे कितनी शर्म आ रही थी कि वो वीडियो बना दिया और उस वीडियो में मैं कितना सुकड़ा हुआ था मतलब क्योंकि उनको शायद प्रॉब्लम हो रही थी उन कपड़ों में। मतलब वो शिकायतें इस तरीके से लगा रहे थे कि उनको बातों से मैं अगर संबोधन भी करूँ आपको तो आप समझ ना पाओगे। इतने <laughs> तरीके से उन्होंने कन्हैया जी यानी बिहारी जी को शिकायतें की और ज़ोर ज़ोर से बोल रहे थे, तुम कितना झूठ बोलती हो, ये बहुत झूठ बोलती है सोना, सब शिकायतें लगाती है मतलब सब कुछ झूठ बोलती है, कल ऐसा किया इसने, हमारे पास कपड़े भी नहीं हैं। तो बिहारी जी बोलते हैं, ऐसा है क्या, तुम्हारे पास कपड़े नहीं हैं? तो सोना बोलती है, नहीं नहीं, अरे इनके पास बहुत कपड़े हैं, आप इनकी बात मत सुनो, ये बहुत झूठा है, मैं आपको बोल रही हूँ ना बहुत सारे कपड़े हैं। तो बिहारी जी कहते हैं अच्छा मुझे दिखाओ कहाँ हैं कपड़े। तो सोना बोलती है, आइए आप, मैं आपको दिखाती हूँ। स्टोर रूम तक सोना जो है लेके जाती है बिहारी जी को। लेकिन वहाँ क्या, वहाँ तो बस बच्चों की गाड़ियाँ रखी हुई हैं और इनके ही घोड़ा गाड़ी सब रखे हुए हैं और वहाँ पर कोई वस्त्र ही नहीं है। सोना अपने सर पे हाथ मारती है और सोचती है, अरे, कपड़े तो यहीं थे, कपड़े कहाँ चले गए? कपड़े तो इतने सारे यहाँ पे रखे थे। तो तभी पीछे से, पीछे हाथ करके, यानी कमर पे हाथ रखा है पीछे की तरफ़, बैक पे कन्हैया ने, और वो आता है और ऐसे झाँक कर कन्हैया जो है बिहारी जी से कहता है, देखा, मैं बोल रहा था ना ये झूठ बोलती है, मैं कह रहा हूँ कोई कपड़ा नहीं है हमारे पास, बिल्कुल कपड़ा नहीं है। और सोना बोलती है, तू रुक, बिहारी जी को जाने दे, फिर मैं तुझे बताती हूँ। अरे अरे, बताना है तो बताना, यहीं पे बता, सच बता, बिहार मतलब इनको सच बता, सच सच बता, नहीं है मेरे पास। तो सोना बोलती है, देखो बिहारी जी, ये ना झूठ बोलता है और इसको कुछ मत आप देना, ये बस ऐसे ही बोल रहा है, मैं बोल रही हूँ आपको, इसकी बात बिल्कुल मत सुनना। तभी बिहारी जी कहते हैं, अले ले, तुम्हारे पास कपड़े नहीं हैं, चलो मैं तुमको कपड़े दिलाता हूँ। सोना फिर भी मना करती है कि अरे आप इनकी बातों में मत आइए, मैं बोल रही हूँ ना ये झूठ बोलता है, बहुत झूठ बोलता है। तभी वो कहते हैं नहीं तो ठीक है। तभी कन्हैया बोलता है ठीक है, अगर आप कपड़े दिलवा रहे हो तो ठीक है। तो कन्हैया जो है बिहारी जी का हाथ पकड़ता है और एक तरफ से केशव हाथ पकड़ता है, दोनों छोटे छोटे बिहारी जी के साथ नीचे उनकी गाड़ी तक जाते हैं। जब वो गाड़ी तक जाते हैं तो बिहारी जी की गाड़ी में बहुत लाइट होती है, बहुत ज़्यादा, और वो जो है नीचे से अपना एक बॉक्स निकालते हैं, मतलब और बॉक्स भी बहुत पुराने ज़माने का है वो बॉक्स, और उस बॉक्स को निकालते हैं और उस बॉक्स में से वो तीन येलो कलर की, पीले रंग के वस्त्र निकालते हैं और उसके साथ कुछ कलंगी हैं, कुछ कलंगियाँ हैं, मतलब कई डिफरेंट टाइप्स की, उन कलंगियों को निकालते हैं और तीन ही जोड़े वस्त्र निकालते हैं और कहते हैं कि ये लो, ये देखो, और जब तुम्हारा मन करे तुम इन वस्त्रों को पहन लेना। बिहारी जी ये बात कन्हैया और केशव से कहते हैं। कन्हैया बोलता है ठीक है ठीक है। वो बहुत खुश होते हैं और वो बॉक्स उतार कर बिहारी जी वहाँ से चले जाते हैं। तभी कन्हैया जो है केशव को आवाज़ लगाता है, केशव, और केशव आवाज़ लगाता है सोना को, सोना ज़रा ये ले जाओ। <laughs> तो सोना तो गुस्से में है, वो बहुत तिल मिलाई हुई है कि आज जो है बिहारी जी से ढंग से बात भी नहीं हुई और इन बच्चों ने जो है बिहारी जी से कपड़े लेके और मेरी तो बेइज्जती कर दी। और <laughs> वो गुस्से में बोलती है, हाथ मतलब हाथ जोड़ के, तुमको जो करना है वो करो तुम, ठीक है ना, मुझे मैं मुझे कोई मतलब नहीं है, जाओ तुमको जो करना है वो करो। तभी कन्हैया आगे से बॉक्स को पकड़ता है, पीछे से केशव जो है धक्का लगाता है, उसको धक्का आह ऊ करते करते ये लोग हमारे घर तक अंदर तक बॉक्स को ले आते हैं और ले आके रख देते हैं। और फिर सोना से बोलते हैं, सोना देखो तो वस्त्र आ गए। तो सोना बोलती है मुझे मत बोलो। तो कह रहे अरे हाथ पीटते हुए, जैसे कोई चीज़ हम लाते हैं तो हाथ पीटते हैं ना, ये लो जी एकदम झाड़ना, हाथ झाड़ना।
अरे, केशव बोलता है ये बात सोना को, अरे, ये सब तो ना हमने वस्त्रों के लिए किया था, अब वस्त्र आ गए ना, अब ये अपने हो गए ना, अपने वस्त्रों के लिए किया था। और इस तरीके से सोना बोलती है हाँ हाँ अब तुमको जो करना है तुम करो, मैं तो जा रही हूँ। और ये बोलकर सोना चली जाती है और वो तीन जोड़ी वस्त्र का और वो जो बॉक्स है वो हमारे घर में ही रह जाता है। अब आप सब ज़रा मुझे बताइएगा कि ये क्या लीला थी। और लेकिन आज मेरी सोना को इन लोगों ने बहुत बहुत ज़्यादा मतलब उसको <laughs> क्या बताऊँ मैं, मतलब सच बता रही हूँ, ये लोग, ये देखिए कैसी लीला है इन लोगों की, आप समझिए। मैं तो हंस हंस के सुबह से पागल हूँ और सुबह से मुझे इतनी हँसी आ रही है, मैं कोई भी काम कर रही हूँ बार बार मुझे यही ख्याल आ रहा है। लेकिन एक बात सच है, कभी भी हमारी लाडली इनके झूठों में, इनकी लीलाओं में सम्मिलित नहीं होती है। <laughs> जहाँ भी इस तरह की लीला होती है वो कभी उस समय स्वप्न लीला में बिल्कुल नहीं आती है। प्रभु ने कल भी तीन मटकी दूध की दी थी, आज तीन वस्त्रों का जोड़ा बॉक्स में भर के घर तक आया है। ये प्रभु ही लीला है और हमें लग रहा है शायद ये जन्माष्टमी के लिए प्रभु बताना चाह रहे हैं कि जन्माष्टमी पे शायद पीले रंग के वस्त्र उनको शायद पहनने हैं। और लेकिन लीला बहुत अच्छी थी। मैं तो बार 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 मैं आपको क्या बताऊँ, मेरे मुझे मुझे बहुत खुशी हो रही है अंदर से, मैं खुश हूँ। बेचारे बच्चों को इस बात का भी दुख हो गया कि वीडियो चला गया है, आप सबने वीडियो देखा है और उनको वो ड्रेस <laughs> पसंद नहीं आई। जबकि सच बात बोलूँ तो हमने उनके तिरंगे की कोई ड्रेस बनाई नहीं थी, तो उन्हीं ड्रेस को हमने दूसरा लहंगा लेके, दूसरी चोली लेके और दूसरी पगड़ी लेके मैच करके, मिस मतलब मिक्स एंड मैच करके ड्रेस बनाया था। देखो ये बच्चे क्या क्या नहीं सब कुछ जानते हैं। और बहुत से लोग सोचते होंगे कि अब देखो ना, घर में सच बता रही हूँ, बहुत वस्त्र होते हुए भी इनके पास वस्त्र नहीं है, बताइए। हाँ, ये सच कह सकते हैं कि अब जो इनकी जो ड्रेस बन रही है रक्षाबंधन की, उसके बाद जो स्टॉक है रॉ मटेरियल का वो ख़त्म हो गया है। अब मेरे तो समझ नहीं आता, मैं और सोना आज यही बात कर रहे थे, एक दिन ऐसा होगा कि हमारे घर में ना सिर्फ वस्त्रों का भंडार होगा और हम लोग ना अपने आप को नहीं खोज पाएँगे कि कहाँ पर है हम लोग। <laughs> क्योंकि हमारे बच्चे, अब आप देखो क्या है ये सब। <laughs> बहुत सारा प्यार आप सबको, और आप सब समझिए जो भी है क्या है ये सब, लेकिन हम तो धन्य हैं, इनके बिना हम जी ही नहीं पाते हैं। हमको सुबह रोज़ चाहिए ये लीला। <laughs> राधे राधे। <laughs>